हेलो साथियों welcome to royal study दोस्तों, आज की इस वीडियो में मध्य प्रदेश जेल प्रहरी वन रक्षक के स्पेशल वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं और ये हमारी आज की वीडियो Hindi की रहेगी, Hindi स्पेशल क्लियर है। और फर्स्ट पार्ट ये रहेगा इस वीडियो में कवर करने वाले हैं बिल्कुल नए और फ्रेश क्वेश्चन हम कवर करेंगे जो आपके एग्जाम में अभी रिसेंटली पैटर्न फॉलो हो रहा है। क्लियर है। तो नए लेवल के क्वेश्चन है और सीधे सीधे क्वेश्चन यहाँ से कॉपी हो रहे हैं, बिल्कुल नए पैटर्न के क्वेश्चन है। आप इस वीडियो को पूरा देखें, काफी हेल्पफुल आपके लिए रहेगा और काफी अच्छे खासे क्वेश्चन इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल भी आपको मिल जाएगी। पीडीएफ के लिए आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम को अगर ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम चैनल और ग्रुप को, तो उनको ज्वाइन कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। इसके अलावा इसकी जो पीडीएफ है ये वाली हमारी जेल प्रहरी वाली स्पेशल TEST SERIES में डाल देंगे, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो आप एक बार जरूर से चेकआउट करिएगा। और ये हमारी जेल प्रहरी की स्पेशल TEST SERIES है, अगर आपने इनरोल नहीं किया कर लीजिएगा, काफी अच्छा स्पेशल ऑफर है। एमपी की नंबर वन TEST SERIES है और जो नया पैटर्न है आपका उसी के अकॉर्डिंग पूरी की पूरी नई TEST SERIES है ये आपकी, तो जरूर से चेकआउट करें। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो आप हमें नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। देखिए जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की पहला, इसके अलावा एमपीएसआई की स्पेशल TEST SERIES है, ये हमारी MPPSC की स्पेशल TEST SERIES है। इसके अलावा एमपी की ई बुक है 2023 की, एमपी CURRENT AFFAIRS की, ये 2022 की और ये 2021 की भी अवेलेबल है। ये कुछ एमपी जीके के TEST SERIES और वीडियो कोर्स हैं, इनकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, कंप्लीट डिटेल वहीं पर आपको मिल पाएगी। फाइनली स्टार्ट करते हैं गाइस हमारे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं। देखिए पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करें उससे पहले बता दूं, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ में। गाइस इतना जरूरी कंटेंट आपके लिए लेकर आ रहे हैं, बिल्कुल नए नए क्वेश्चन है और बिल्कुल न्यू एंड फ्रेश क्वेश्चन आपके लिए लेकर आ रहे हैं। बस आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, छोटी सी, कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि अगर हमें अच्छा खासा सपोर्ट और रिस्पॉन्स मिल पाएगा तो ही हम इस सीरीज को कंटिन्यू कर पाएंगे, अदरवाइज इसको कंटिन्यू कर पाना पॉसिबल नहीं रहेगा। जो भी चीजें हैं वो आपको क्लियर हम बता रहे हैं, इसलिए आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि हम आपके, आपके लिए एक से बढ़कर एक कंटेंट लेकर आते रहें। क्लियर है? अब फाइनली स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित शब्दों के पद परिचय के लिए दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर आपको लिखना है। क्लियर है? तो देखिए ये पॉइंट है आपका, जो वाक्य है यह है मैं पुस्तक पढ़ता हूं। अब ऑप्शंस आपको दे रखे हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा है एक वचन पुल्लिंग, जातिवाचक वाचक संज्ञा एक वचन स्त्रीलिंग। तो देखिए मैं पुस्तक पढ़ता हूं, ये जो है ये क्या है? मैं पुस्तक पढ़ता हूं, मैं पुस्तक जो है ये जातिवाचक है, जातिवाचक के साथ साथ स्त्रीलिंग और एक वचन है। तो एक वचन जातिवाचक पहले हो गया, फिर हो गया आपका स्त्रीलिंग और फिर एक वचन। तो यहां से हमारा बी ऑप्शन के साथ में करेक्ट आंसर रहेगा। जातिवाचक संज्ञा है ये, स्त्रीलिंग है और एक वचन है, यहां से हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा कि कौटिल्य का विलोम शब्द क्या है। कौटिल्य का जो विलोम शब्द है ये मैं आपको बता दूं, कौटिल्य के पहले तो जो समानार्थी शब्द है, समानार्थी शब्द ये मैं आपको क्लियर कर दूं। कौटिल्य का समानार्थी क्या होता है, तो कौटिल्य का समानार्थी एक तो कुटिलता होता है, इसके अलावा टेढ़ापन इसका होता है, टेढ़ापन, और इसके अलावा कुटिलता, इसके अलावा कपट वाला जो वर्ड है कपट और छल, ये जो है ये इसके समानार्थी शब्द है किसके, कौटिल्य के। अगर अपन बात करें विलोम शब्द की, विलोम शब्द की इसके, तो विलोम इसका होता है एक तो मृदुलता, विलोम शब्द कौटिल्य का विलोम जो है मृदुलता होता है, आप याद रखिएगा। और अगर हम बात करें इसी में और कौटिल्य के और जो मृदुलता है या फिर इस मृदुलता वाले के समानार्थी शब्द की, तो विलोम में अगर समानार्थी देखें हम कौटिल्य का विलोम का तो मृदुलता होती है, और मृदुलता का समानार्थी अगर हम देखें तो इसको कोमल ऐसे बोला जा सकता है क्योंकि विलोम है तो विलोम वाले ही फॉर्मूले में आएंगे, छल कपट कुटिलता, और ये समानार्थी कौटिल्य के हैं। तो मृदुलता का जो समानार्थी है ये एक तो कोमल हो गया, इसके अलावा और भी है जैसे कि दयालु है ना, मुलायम, ये है मृदुलता के समानार्थी शब्द। अगला क्वेश्चन हमारा है, सम उपसर्ग किस शब्द समूह में है? आपको बताना है इसमें से सम जो उपसर्ग है किस शब्द समूह में है, आपको ये क्लिक करना है। देखिए यहां से हमारा जो करेक्ट आंसर जाएगा ये देखिए सुचारू, सुघड़, सज्जन, सदुन, स्वदेश, स्वराज और संस्कार और संचय। क्लियर है? तो सम जो उपसर्ग है बेसिकली सम उपसर्ग आपको पहचानना है और आपको क्लियर यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि कौन से वर्ड या कौन से शब्द समूह में सम उपसर्ग है। क्लियर है? तो यहाँ से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर जाएगा क्योंकि इसी में आपको स ना दिख रहा है ऊपर आधा ना, तो यहाँ पर सम दिख रहा है ये और सम उपसर्ग इसी में है। क्लियर है? तो सम उपसर्ग संस्कार और संचय शब्द में है इसका, और सम का जो अर्थ होता है ये बेसिकली अच्छा होता है, अच्छा होता है इसका अर्थ सम का। और इस सम से और भी वर्ड बनते हैं जैसे कि आपका संकल्प हो गया, संग्रह हो गया, संस्कार, संचय, संतोष, ये जो वर्ड है इसमें सम उपसर्ग का यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन अगला है हमारा, वर्तनी की दृष्टि से निम्नलिखित में अशुद्ध शब्द कौन सा है, है ना। वर्तनी शुद्धिकरण करना है, शुद्ध वर्तनी वाला वर्ड आपको बताना है। तो सही जवाब इसमें से हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही चला जाएगा, उपर्युक्त। यहाँ से हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। और सभी की स्पेलिंग मिस्टेक है, वर्तनी अशुद्ध है। बाकी उपर्युक्त जो फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है ये आपका सही है और इसका उल्लेख ऊपर या पहले हो चुका है, तो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं उपयुक्त या ऊपर या पहले इसका सिमिलर है उपयुक्त का। उपयुक्त उसके लिए यूज किया जाता है जिसका उल्लेख पहले या ऊपर हो चुका है, उसके लिए एज ए उपयुक्त यूज किया जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, यथासाध्य समस्त पद समास में किस भेद का उदाहरण है? यथासाध्य समस्त पद समास में किस भेद का उदाहरण है ये आपको बताना है। तो यहां से हमारा जो करेक्ट आंसर जाएगा ये अवयवी भाव के साथ में जाएगा। देखिए यथासाध्य जो शब्द है ये अवयवी भाव समास का भेद है और इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है शक्ति के अनुसार, यथासाध्य यथासाध्य का शक्ति के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा निकल कर आ रहा है। क्वेश्चन है आपका, जो दूसरों के मन की बात को जानने वाला हो उसके लिए एक उपयुक्त जो शब्द है कौन सा है? देखिए तो जो दूसरों के मन को जान लेता है, मन की बात को, तो देखिए यहाँ पर जो वर्ड है सर्वज्ञ, विद्वान, अंतर्यामी और ईश्वर, तो जो दूसरों के मन की बात को जानने वाला होता है उसको अंतर्यामी बोला जाता है। आप सभी को पता ही है, अंतर्यामी, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हमारा चला जाएगा। और जिसमें सारी बातों का ज्ञान हो, सर्वज्ञ, ब्रह्मांड की अलौकिक या सर्व सर्वोच्च शक्ति हो तो ईश्वर होता है, है ना। इसके अलावा जिसने बहुत अधिक विद्या अर्जित की हो उसको विद्वान बोला जाता है। तो हम यह याद रखिएगा, अलौकिक और सर्वोच्च शक्ति किसमें होती है? तो ईश्वर में होती है, जिसमें अलौकिक और सर्वोच्च शक्ति होती है उसके लिए एक वर्ड जो यूज किया जाता है ये किया जाता है ईश्वर। इसके अलावा सर्वज्ञ की बात करें तो देखिए जिससे सारी बातों का ज्ञान होता है उसको सर्वज्ञ बोला जाता है। और अलौकिक और सर्वोच्च शक्ति ये बता दिया ब्रह्मांड की अलौकिक शक्ति, और दूसरों के मन की बात को जानने वाला अंतर्यामी होता है। क्लियर है? तो आप सभी ने देखा है बागेश्वर धाम सरकार को। क्लियर है? दूसरों के मन को बात को जानने वाले अंतर्यामी। तो इसी तरह से देखिए हम और कुछ और आपका जो इशारा है हम किस तरफ करना चाह रहे हैं या आप आसानी से समझ चुके होंगे। हम बेसिकली ये इशारा करना चाह रहे हैं कि वो दूसरों के मन की बात को पहले ही जान लेते हैं उनके बिना बताए। तो बस आपको इस तरह से इन क्वेश्चंस को याद रखना है। आपको जैसे ही अब ये वर्ड दिखेगा कि दूसरों के मन को जानने वाला तो अंतर्यामी, तो आप तुरंत से याद क्लिक कर लेंगे कि अंतर्यामी इसका होता है। क्लियर है? अपन को याद रखना है, कैसे भी याद हो याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है उद्यान का, उद्यान का शुद्ध वर्ण जो विच्छेद है ये कौन सा है? तो उद्यान का शुद्ध वर्ण जो विच्छेद है इसमें से देखिए अब हम इसको अलग अलग करेंगे तो यहाँ से हमारा देखिए उद्यान का इसमें उ आता है, आधा दा आता है, फिर या आता है, बड़ा आ और ना और आ की मात्रा आती है छोटे। तो यहाँ से बेसिकली ये अगर इसको हम एक साथ सारे को जोड़ देंगे तो ये हमारा बन जाएगा उद्यान। क्लियर है? तो हमारा सी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट आंसर रहेगा। इनको अलग अलग करेंगे तो ये ये वर्ड इसमें यूज होते हैं। लिखने की प्रक्रिया जो होती है बेसिकली इसको वर्ण विच्छेद बोला जाता है। वर्णों को अलग अलग जो लिखा जाता है उसको ही ये बोला जाता है, तो आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है निम्न मुहावरे का अर्थ बताइए। आस्तीन का सांप होना, इस मुहावरे का अर्थ क्या है? तो इस मुहावरे का जो अर्थ है ये है विश्वासघाती होना। विश्वासघाती होना सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। आस्तीन का सांप होना यानी विश्वासघाती होना। आस्तीन का सांप होने का अर्थ आपको यही याद रखना है, विश्वासघाती होना। अगर आपसे पूछा जाए, आपसे आपसे पूछा जाए, आपसे कहा जाए कि आप वाक्य में प्रयोग करिए, तो वाक्य में प्रयोग आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको वर्ड लगे उस तरह से कर सकते हैं। इसमें कोई कंडीशन नहीं होती है कि पर्टिकुलर यही रहता है एक ही और उसको ही आपको याद रखना है। आप कैसे भी इसको कर सकते हैं। जैसे कि मैं एक उदाहरण आपको बता देता हूँ। देखिए ये कुछ प्रयोग है जो कि वाक्य में प्रयोग किया जाता है, तो उसका बेसिकली तो ऐसे आप अपने अकॉर्डिंग अलग हो सकता है, हमारे अकॉर्डिंग अलग हो सकता है, आप किस तरह से करते हैं वो आपके अकॉर्डिंग अलग अलग रहता है। तो मैं एक करके बताता हूँ आपको। देखिए वर्ड है आपका वाक्य में प्रयोग करने के लिए आस्तीन का सांप होना यानी विश्वासघाती होना। वाक्य में प्रयोग सुनिए, कल तक मैं तुम्हें अपना विश्वास पात्र समझता था, आज मैंने जाना कि तुम आस्तीन के सांप हो यानी कि तुम विश्वासघाती हो। क्लियर है? कल तक मैं तुम्हें अपना विश्वास पात्र मानता था, समझता था, लेकिन आज पता चला कि तुम आस्तीन के सांप हो, विश्वासघाती हो। क्लियर है? तो यहाँ से इस तरह से इसको वाक्य में प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। ये जो पंक्ति है इसमें कौन सा रस है ये आपको बताना है। हिमाद्री तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती, इस पंक्ति में जो रस है ये आपको याद रखना है। इसमें वीर रस है, वीर रस इसमें कहीं ना कहीं हमें दिखाई दे रहा है, तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। वीर रस जो होता है बेसिकली वीर रस की आप सुन लीजिएगा थोड़ी सी डेफिनेशन।
जब किसी भी वाक्य में, जिस, जब किसी भी वाक्य या काव्य में या पंक्ति में, है ना, जब किसी पंक्ति काव्य वाक्य में किसी भी वीरता का वर्णन होता है तो वहां पर वीर रस होता है। वीरता का जहां पर भी वर्णन किया जाता है वीर रस वहां पर होता है। उदाहरण के लिए हम एक और आपको सबसे चर्चित ये पंक्ति सुना दे, जैसे कि बुंदेलो हर बेलो के मुंह, हर बोलो के मुंह सुनी हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, आप सभी ने सुना है इसको। और इसमें भी वीर रस बेसिकली देखने को मिलता है और ज्यादातर ये आपकी लाइन पंक्ति पूछी जाती है। अगला क्वेश्चन है, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, ये क्या है? क्लियर है? तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, ये जो है इसमें कौन सा अलंकार है, ये आपको बेसिकली बताना है। तो गाइज इसमें अनुप्रास अलंकार आएगा, अनुप्रास फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर आएगा। अब क्यों आएगा? ये जो पंक्ति है इसमें ता जो वर्ण है, यहां पर भी ता आ रहा है स्टार्टिंग में, देखिए सभी चार पांचों में ही स्टार्टिंग में ता आ रहा है, तो ता वर्ण की जो आवृत्ति एक से अधिक बार अगर होती है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार आता है। याद रखिएगा, एक ही वर्ड की या एक ही वर्ण की एक आवृत्ति एक से अधिक बार होती है तो वहां पर अनुप्रास अलंकार आता है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर चला जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द कौन सा है इसमें से? तो देखिए दंत, दही, दाढ़ी और दाई, इसमें से दंत जो है ये एक तत्सम शब्द है, तत्सम शब्द है, तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अब इसमें से दंत तत्सम है और दंत का जो तद्भव होता है ये होता है दांत, दांत होता है, याद रखिएगा दांत जो है ये तद्भव है और दंत तत्सम है, दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया आपको। इसके अलावा अगर हम बात करें दही की, तो दही जो वर्ड है ये एक तद्भव है और इसका जो तद्भव होता है तत्सम होता है, यानी कि दही जो है ये तद्भव है और इसका तत्सम क्या है? दही का दधी होता है, दधी होता है इसका तत्सम। अगर हम बात करें दाढ़ी का, तो दाढ़ी जो है ये एक तद्भव है, इसका तत्सम होता है दृष्टि का। और अगर हम बात, और दापी भी बेसिकली इसको बोला जाता है, दृष्टि का या दापी, है ना, तो ये आप याद रखिएगा। इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं और ये क्वेश्चन इसी तरह से पूछे जा रहे हैं आपके, और आगे भी इसी तरह से क्वेश्चन बनेंगे। बस इसमें कुछ नहीं करना है आपको, थोड़े से तद्भव और तत्सम में डिफरेंस समझना है कि क्या क्या ये होते हैं। अगला क्वेश्चन है, अवनी का विलोम शब्द कौन सा है? अब अवनी का विलोम शब्द कौन सा है? तो अवनी का विलोम होता है अंबर। अंबर हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अवनी का विलोम शब्द है अंबर। अवनी की अगर अपन बात करें कि अवनी का बेसिकली पहले तो ये पता होना चाहिए, अगर आपको अवनी भी पता नहीं है कि अवनी क्या होता है, अवनी के पहले तो समानार्थी शब्द आपको पता होना चाहिए कि अवनी का और समानार्थी शब्द क्या है। तो अवनी का जो समानार्थी शब्द है, शाब्दिक अभिप्राय अगर बेसिकली हम कवर करें तो धरती ये होती है, है ना। इसके अलावा धरनी, और धरनी के अलावा पृथ्वी। और अगर अपन बात करें कि इसका विपरीतार्थ क्या होता है, धरती का, है ना, पृथ्वी का आकाश, विपरीत आकाश ही होता है। इसी वर्ड में आपको, इसी लैंग्वेज में आपसे पूछा है कि अवनी का विलोम क्या होगा, तो देखिए धरा यानी धरती, शशांक, सितारा ये नहीं होते, ये अंबर वर्ड जो है ये आकाश से संबंधित है, पृथ्वी यानी आकाश, अंबर। तो इसी तरह से आप याद रखिएगा, इसी तरह से पूछा जाता है। इसके अलावा अंबर के भी कई सारे सिनोनिम्स होते हैं, जैसे कि पर्यायवाची होते हैं, आकाश हो गया, गगन हो गया, अंबर हो गया, तो ये इस तरह के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए जोड़ कर लिखना है आपको, जोड़ कर लिखिए। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना है कि किस तरह से आपको इसका जवाब देना है। क्लियर है? यहाँ पर देखिए भूतकाल कौन सा है इसमें से, वर्तमान काल कौन सा है और भविष्य काल कौन सा है, ये आपको पहचानना है।
तो भूतकाल अभी वर्तमान में अगर हम कवर करें तो देखिए वर्तमान तो आपका सबसे सीधा होता है, आसानी से बन जाता है। वर्तमान काल अभी जो प्रेजेंट में है तो राकेश जाता है, मतलब अभी जा रहा है, जाता है, तो ये अभी वर्तमान में वर्तमान काल है। भूतकाल यानी जो निकल गया तो वहां आया है, इसमें भूतकाल है, आया है मतलब आया है तो निकल गया ये। भविष्य काल यानी आने वाला है तो मैं पढ़ूंगा, अभी पढ़ रहा है नहीं पढ़ूंगा ऐसा बोल रहा है तो भविष्य में पढ़ेगा वो, तो इसलिए तो आप तीनों तीनों आपके मिल चुके हैं। भूतकाल यानी कि निकल गया, वहां आया है, वर्तमान अभी चल रहा है और भविष्य काल आने वाला है, मैं पढ़ूंगा। क्लियर है? तो यहां से आपका क्लिक हो चुका है कि कौन सा, पहले में तीसरा, बी में दूसरा, तो पहले में तीसरा, दूसरा और पहला, इस तरह से आएगा आपका फर्स्ट ऑप्शन, यहां से करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं, अगला क्वेश्चन जो निकल कर आ रहा है, साम्राज्य में प्रत्यय कौन सा है ये आपको पहचानना है। साम्राज्य में जो प्रत्यय है ये या है, सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। जो यह है ये साम्राज्य में प्रत्यय है, याद रखिएगा, और यह संस्कृत का तद्धित प्रत्यय है बेसिकली, और ये विकल्प जो सी है आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा, इसमें सिर्फ या प्रत्यय है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? उज्ज्वल, वेमनस्यता, कवित्री, प्रामाणिक। क्लियर है? शुद्ध वर्तनी वाला जो शब्द है इसमें से देखिए वेमनस्यता गलत है, कवित्री ये भी गलत है, इसमें यह लगता है, और प्रामाणिक में भी ये गलत है। उज्ज्वल जो आपका वर्ड दे रखा है यह बिल्कुल आपका सही है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा, उज्ज्वल, आप याद रखिएगा। इसके अलावा यहाँ पर इस तरह के जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इनमें आपको थोड़ी सी स्पेलिंग या फिर मात्राओं की स्पेशली विशेष ध्यान रखना होता है, क्योंकि एक अगर आपका कहीं ध्यान भटका आपका क्वेश्चन बिल्कुल गलत हो सकता है जरा सी देर में। तो इसमें कुछ भी नहीं लगता है, आपको थोड़ा सा विशेष ध्यान देना पड़ेगा, इसकी और कोई शॉर्ट टिप्स नहीं होती है। जितनी ज़्यादा वर्डों को पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उतनी ज़्यादा आप अच्छे से इसको क्लिक कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन है, देखिए सप्तटिक सप्त समस्त पद के समास विग्रह के लिए कौन सा विकल्प उपयुक्त है ये आपको बताना है, और इसके लिए आपको याद रखना है पत्नी के साथ है जो वहां, पत्नी के साथ है जो वहां, यहाँ हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए ये जो प्रश्न दिया है शब्द में बहुब्रीहि समास है, है ना, और जिसमें कोई भी जो पद है ये प्रदान नहीं होता है। विग्रह करने पर जिसका और जो, जिसका, जिसके वहां आदि आते हैं, तो ये आप याद रखिएगा, पत्नी के साथ वहां है जो, पत्नी के साथ है जो वहां, ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जो तीनों कालों का है के लिए उपयुक्त शब्द कौन सा है? जो तीनों कालों का है उसको क्या बोला जाता है? तो देखिए तीनों कालों के लिए जो वर्ड यूज किया जाता है इसको बोला जाता है सर्वकालिक, सर्व सार्वकालिक या सर्वकालिक, सर्वकालिक, सार्वकालिक। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। जो काल से परे है उसको कालाभीत बोला जाता है। इसके अलावा त्रिलोकी जो बोला जाता है तीनों लोक में व्याप्त को बोला जाता है, तीनों लोक में जो व्याप्त होता है है ना, उसको त्रिलोकी बोला जाता है। त्रिकालिक बोला जाता है तीनों कालों में, तीनों कालों में त्रिकाली बोला जाता है। जो तीनों कालों का है उसको सर्वकालिक बोला जाता है, सार्वकालिक। तो आप याद रखिएगा, एक एक चीज हम आपको बता रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, यदि सूरज ना होता तो अंधेरा फैल जाता, यह वाक्य रिक्त स्थान काल का है, भूत भविष्य वर्तमान या कोई नहीं, है ना। सूर्य, यदि सूर्य ना होता तो अंधेरा फैल जाता, है ना, जाएगा नहीं, जा नहीं रहा है, जाता। तो आपका जो आपको समझ में आ चुका है इसमें कौन सा आएगा। इसमें देखिए भूत इसमें आएगा, भूतकाल आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। भविष्य आने वाला, वर्तमान चल रहा है और भूत निकल गया है वो। तो यदि सूर्य ना होता, होता मतलब पहले हो चुका है ये, तो अंधेरा फैल जाता मतलब जाता है, अभी जा नहीं रहा है या जाएगा नहीं, जाता मतलब ये निकल गया है जिसकी अभी बात की जा रही है। तो इसमें भूत आपका आएगा, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन है दिए गए युग्म का सही अर्थ ज्ञात कीजिएगा। दिए गए युग्म का सही जो अर्थ ज्ञात करना है तो इसमें से आपका जो करेक्ट आंसर रहेगा ये आपका देखिए धात्री दासी भूरा अक्ष लत जल्दी शोक ज्वाला, है ना। तो सही अर्थ आपको पहचानना है, तो सही अर्थ इसमें दे रखा है दूरा और दू, दूरा और दूरा का आपको ये दो वर्ड दे रखे दूरा दूरा का। तो इसमें से आपका जो करेक्ट आंसर रहेगा ये दूरा का अक्ष रहेगा। क्या रहेगा? दूरा का अक्ष रहेगा। अक्ष यहाँ से हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। सही अर्थ दूरा यानी धूल होता है और अक्ष यानी आपको पता ही है। तो विकल्प जो आपको बी दिखाई दे रहा है ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है चिरजीवो जोरी जुरे क्यों न सने गंभीर को घटी में को घटी ये वृष भानुजा वे हलधर के वीर, है ना। इसमें उपयुक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है ये आपको पहचानना है। ये जो उपयुक्त पंक्ति आपको दे रखी है इसमें अलंकार आएगा आपका श्लेष अलंकार। श्लेष यानी सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। एक शब्द के एक बार प्रयुक्त होने, है ना, होने पर उससे एक से अधिक अर्थ हो वहां पर जो वर्ड आए, वो जो अलंकार आता है ये कौन सा आता है? श्लेष अलंकार आता है। क्लियर है? तो आप याद रखिएगा एक शब्द के एक बार प्रयुक्त होने के बाद में उससे एक से अधिक अर्थ हो तो वहां पर श्लेष अलंकार आता है। और ये जो पंक्ति आपको दे रखी है इसमें वृष भानुजा का अर्थ वृष भानु की पुत्री राधा, है ना, और बेल की बहन गाय, हलधर का अर्थ क्या है? बलराम यानी बेल। तो ये जो वर्ड है इनसे एक ही वर्ड से अलग अलग यानी एक ही शब्द के एक बार प्रयुक्त होने पर उसके एक से अधिक अर्थ निकल रहे हैं, इसलिए यहाँ पर श्लेष अलंकार आपका आएगा। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से मिश्र वाक्य का चयन आपको करना है। मिश्र वाक्य कौन सा है? आकाश ने एक टिकट लिया ताकि वहां आगरा जा सके, ना एक काम पूरा हुआ ना दूसरा, उसने गलत काम किया और अपयश कमाया, कारण के करण के आने पर हर्ष जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर मिश्र वाक्य हमें पहचानना है। आकाश ने एक टिकट लिया ताकि वह आगरा जा सके, हमारा फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट आंसर रहेगा। इसमें ही आपका मिश्र वाक्य देखने को मिल रहा है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है निम्नलिखित में से भाववाच्य संज्ञा शब्द का चयन कीजिएगा। भाववाच्य संज्ञा शब्द का जो चयन करना है तो इसके लिए मनुष्य, घी, गिरोह, निकटता जो वर्ड यूज आएगा, देखिए ये जो यूज है वर्ड है ये निकटता है, निकटता डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगर हम बात करें मनुष्य की तो मनुष्य जातिवाचक संज्ञा है, है ना। गिरोह की बात करें तो ये समूहवाचक संज्ञा है। घी की बात करें तो घी जो है ये द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है, है ना। तो आप ये याद रखिएगा। इसके अलावा जो निकटता वर्ड है इसमें आप याद रखिएगा इसमें भाववाचक संज्ञा है, भाववाचक, तो आप इसी तरह से इसको पहचान सकते हैं। देखिए जिस संज्ञा शब्द के किसी गुण के धर्म, दोष या फिर भाव उसमें होता है, दशा होती है, स्वभाव होता है और अवस्था होती है, ये चार पांच चीजें होती है, इनका बोध होता है तो उस उसको भाववाच्य बोला जाता है। बेसिकली भाववाच्य संज्ञा उसको बोला जाता है। तो यहाँ पर बेसिकली निकटता हमें दे रखा है और इसमें दशा, अवस्था, है ना, निकटता यानी दशा, अवस्था और स्वभाव, ये भाव हमें मिल रहे हैं, तो इसलिए इसको ऐसे भाववाच्य संज्ञा कहा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रस का स्थायी भाव के संबंध में कौन सा युग्म गलत है? श्रृंगार का रति, हास्य का हास, करुणा का जुगुप्सा, रौद्र का क्रोध। तो इसमें से जो गलत है ये आपको पहचानना है, गलत है जो पहचानना है। इसमें से देखिए श्रृंगार रस का रति होता है, ये आप सभी को पता ही है, हास्य का हास होता है, रौद्र का क्रोध होता है, इसमें करुण का, करुण का जुगुप्सा नहीं होता है। यहाँ से हमारा ये करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? बाकी सभी आपके गलत हो जाएंगे क्योंकि ऑलरेडी वो सही है, हमसे गलत पूछा है, गलत ये आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए ये हम थोड़ी सी चीजें क्लियर करें तो रस किसे कहते हैं? तो काव्य को पढ़ने और सुनने के बाद में जिस आनंद की अनुभूति होती है उसे रस कहते हैं। और रसों की जो संख्या बताई गई है ये आप सभी को बताइए, कमेंट में एक बार मेंशन कर दीजिएगा कितनी संख्या है। अभी पटवारी की एग्जाम में भी क्वेश्चन बनाए कि बताइए रस वर्तमान में कितने हैं और सबसे आखिरी रस कौन सा है। इस तरह के क्वेश्चन ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं, तो आप जल्दी से कमेंट में कमेंट करके बताइएगा, है ना। स्थायी भाव और व्यय भाव, संचारी भाव, कुछ भाव भी इसमें होते हैं जो कि आपको ऑलरेडी पता है। तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति होता है, हास्य का हास होता है, है ना, और इसके अलावा रौद्र का क्रोध होता है। करुण का क्या होता है? तो करुण का शोक होता है, आपको पता होना चाहिए करुण जो रस है इसका शोक होता है, हाँ, स्थायी भाव। एक एक चीजें आपको इसीलिए बता रहे हैं ताकि आप अच्छे से कवर कर पाए सारी चीजें। अगला क्वेश्चन निकल कर आ रहा है, निम्नलिखित में से घबराहट का लिंग कौन सा है? घबराहट का जो लिंग है ये इसमें स्त्रीलिंग आएगा, घबराहट, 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 है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर रहेगा। देखिए Hindi कृदंत प्रत्यय जिन धातु शब्दों में लगे होते हैं वे बेसिकली स्त्रीलिंग होते हैं। तो ये जो वर्ड है घबराहट, इसमें आहट लगा हुआ है, है ना, कृदंत प्रत्यय इसमें आता है और जिनमें भी Hindi कृदंत प्रत्यय वर्ड जुड़ा हुआ होता है, आता है धातु शब्दों में, वो बेसिकली स्त्रीलिंग में आते हैं। तो आसानी से आपको पहचान लेना है। अगला क्वेश्चन है, वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो वाक्य जो होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, रचना के आधार पर, अर्थ के आधार पर और क्रिया के आधार पर। तो याद रखिएगा वाक्य में कुल तीन प्रकार के ये जो पाए जाते हैं, वाक्य के कुल तीन प्रकार पाए जाते हैं और अलग अलग आधार पर विभाजित है, वाक्य के आधार पर, रचना के आधार पर और देखिए रचना के आधार पर, अर्थ और क्रिया तीनों के आधार पर ये होते हैं, तीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भयानक रस का स्थायी भाव निम्न में से क्या है? भयानक रस का जो स्थायी भाव है यह है भय, भय आपका करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द का चयन करना है आपको। अशुद्ध वर्तनी का वर्ड जो है ये पहचानना है। तो मनोवैज्ञानिक अशुद्ध है, अशुद्ध का पहचानना है, मनोवैज्ञानिक शुद्ध है आपका, धर्मांधता ये भी सही है, क्रांतिकारी ये भी आपका सही है, अशुद्ध का पहचानना है, विश्लेषण ये आपका गलत है। तो हमारा करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में। अगला क्वेश्चन निकल कर आ रहा है गाइस, छात्र ने परीक्षा उत्तीर्ण की, वाक्य में रेखांकित शब्द का स्त्रीलिंग निम्न में से क्या होगा? क्लियर है? तो छात्र ने परीक्षा उत्तीर्ण की, छात्र ने परीक्षा उत्तीर्ण की, इस वाक्य में रेखांकित जो शब्द है छात्र, छात्र इसमें रेखांकित है, यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं छात्र रेखांकित है और इस स्थान पर जो छात्रा का जो बेसिकली यूज आएगा, यहाँ पर स्त्रीलिंग निम्न में से रेखांकित शब्द का स्त्रीलिंग क्या है? तो देखिए छात्र जो होता है ये तो आपका पुल्लिंग है और छात्र का अगर हम स्त्रीलिंग करें तो इसमें छात्रा आ जाएगा, छात्रा, है ना। तो छात्रा जो होगा इसका क्या होगा, स्त्रीलिंग हो जाएगा। तो यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लोकोक्ति का प्रचलित सही रूप है?
और यहाँ पर चार ऑप्शंस भी आपको मिले हैं, गंगा गए जमुना दास और जमुना रह गए गंगादास, गंगादास गंगा गए गंगादास वरना रह गए जमुना दास, गंगा गए तो गंगा नहीं तो जमुना दास, गंगा गए गंगादास, जमुना गए तो जमुना दास। इस तरह से यहाँ पर आपको चार दे रखे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प लोकोक्ति का प्रचलन सही रूप है, ये बताना है कौन सी लोकोक्ति सही है इसमें से, यानी सही जो आपको रूप में जो ये लोकोक्ति है इसका बेसिकली सही फॉर्मेट या पैटर्न आपको बताना है। तो आपका जो करेक्ट आंसर जाएगा ये ऑप्शन नंबर दा जाएगा, गंगा गए गंगादास, जमुना गए तो जमुना दास, ये आपकी सही है। क्लियर है? आइए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकोक्ति एक हाथ में रोवे, देखिए एक हाथ से रोवे एक हाथ से आंख से हंसे, एक हाथ से रोवे एक आंख से हंसे, निम्न में से किस चिन्ह का प्रयोग किया गया है इसमें? तो इसमें जो चिन्ह का प्रयोग बेसिकली किया गया है इसमें यूज किया गया है उद्धरण, उद्धरण चिन्ह का इसमें यूज किया गया है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन आपको करना है। शुद्ध वाक्य इसमें से कौन सा है? यहाँ कोई व्यक्ति नहीं है, मैं इसका कारण बता सकता हूँ। वहां अकस्मात अट्टहास हो उठा, है ना, और इस कथन का स्पष्टीकरण करने की आवश्यकता है। आपको शुद्ध रूप बताना है, बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। इस कथन का स्पष्टीकरण करने की आवश्यकता है, बिल्कुल सही है आपका। अगला क्वेश्चन है, प्रति उपसर्ग का प्रयोग कर सही शब्द का चयन कीजिएगा। प्रति उपसर्ग का उपयोग करके सही शब्द का चयन करना है कि किसमें ये आता है प्रति। क्लियर है? तो यहां से देखिए प्रख्यात, मूर्तिकार, प्रपात, प्रतिमूर्ति, है ना। तो ऑप्शन यहां से हमारा प्रतिमूर्ति, प्रीति, प्रतिमूर्ति, प्रतिमूर्ति, मूर्ति में प्रति अगर उपसर्ग लगाएंगे तो प्रतिमूर्ति हो जाएगी। बिल्कुल आसान है, आप एक ही बार में इसको क्लिक कर सकते हैं। डी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। भविष्य काल के कितने भेद होते हैं? भविष्य काल के जो भेद है ये कितने हैं? तो भविष्य काल के तीन भेद हैं, तीन भेद हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। भविष्य काल तीन भेद है, कौन कौन से? सामान्य भविष्य, संभाव्य भविष्य काल और हेतु हेतु मद भविष्य काल इसको बोला जाता है। तो तीन प्रकार के ये भविष्य काल होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करना है आपको। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला जो शब्द है इसका चयन करना है। तो देखिए मुहूर्त, शमशान, आमिष, अनाधिकार, इसमें से आपका मुहूर्त, मुहूर्त, मुहूर्त है ना, तो मुहूर्त जो है ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द बताना है, यह अशुद्ध है इसकी। शमशान आप सभी को बताइए, ये भी गलत है आपका। और अनाधिकार इसमें भी आपका गलत है। आमिष जो है ये आपका बिल्कुल सही है, आमिष सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। क्लियर है? इसके अलावा और भी कुछ होते हैं इसी तरह से पूछे जाते हैं आपके। शमशान का आप सभी को बताइए, शमशान, शमशान किस तरह से लिखा जाता है, शमशान। अनाधिकार का सही रूप अनाधिकार आपको पता होना चाहिए किस तरह से, यहाँ पर ना नहीं आता है, बड़ा ना, ओनली अनाधिकार, अन, अनाधिकार यहाँ पर दे रखा है तो अनधिकार ये आता है, अनधिकार। क्लियर है? तो इस तरह से आपको थोड़ा सा शुद्धि करना होता है इनको, अगर आप आसानी से क्लिक कर सकते हैं इस तरह की चीजें, क्योंकि आपने अगर पढ़ा है तो आप आसानी से कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन कर अगला क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं। देखिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मुहावरे का प्रचलित सही रूप है? मुहावरे का सही और प्रचलित रूप बताना है। दो दिन को दिन और रात को रात न समझना, दिन को दिन और रात समझना, दिन को दिनांक और रात को रात समझना, दिन को दिवस और रात को रात समझना। तो यहाँ से हमारा फर्स्ट जो है यही सही है, दिन को दिन और रात को रात ना समझना। फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस हमारा, निम्नलिखित में से अभ्यस्त का विलोम शब्द क्या होता है? अभ्यस्त का जो विलोम शब्द होता है ये अनभ्यस्त होता है, हमें अनअभ्यस्त, अनभ्यस्त। यहाँ से हमारा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से शब्द युग्म निर्वाण, निर्वाण निर्माण के सही अर्थ भेद का चयन आपको करना है। तो सही शब्द युग्म निर्माण निर्माण के सही शब्द अर्थ का भेद का चयन करना है। तो इसमें निर्माण निर्माण आप सभी को बताइए, निर्माण निर्माण का ये रिलेटेड है मोक्ष बनाना, मोक्ष बनाना से, तो डी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर डी से। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से पंच परमेश्वर के रचनाकार कौन है? तो परम परमेश्वर के रचनाकार है, इनका नाम है प्रेमचंद, मुंशी प्रेमचंद, आप सभी को पता होना चाहिए। और परम परमे, पंच परमेश्वर जो है ये Hindi के एक प्रसिद्ध लेखक और उपन्यासकार हैं प्रेमचंद जी, इनके द्वारा लिखित एक प्रसिद्ध कहानी है और 1916 में सरस्वती पत्रिका में बेसिकली ये प्रकाशित हुई थी। अगला क्वेश्चन है जन्मजात में निम्नलिखित में से कौन सा तत्पुरुष समास है? जन्मजात में जो तत्पुरुष समास है इसका नाम है कर्ण तत्पुरुष समास। यहां से हमारा डी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से असंगत बेमेल शब्द का चयन कीजिएगा। घेरा, व्रत, वृतांत, गोला। तो यहां से आपका करेक्ट आंसर जो रहेगा, देखिए घेरा, व्रत और गोला ये तीनों एक ही है। बेमेल यानी असंगत को बताना है तो वृतांत आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सी यहां से करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? अब आप समझ चुके घेरा, गोला, व्रत ये सभी एक ही है। वृतांत का जो होता है बेसिकली इसका अर्थ होता है कहानी। क्या होता है? कहानी होता है, वृतांत यानी कहानी। तो ये एक अलग है, बाकी तीनों एक ही है। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से उनहत्तर शब्द में कौन सा उपसर्ग होगा? उनहत्तर में जो उपसर्ग होगा ये देखिए यहां से उन जो है ये उन स्टार्टिंग का उन ये उपसर्ग है, हत्तर जो है ये मैन वर्ड है, शब्द है, तो इसमें उपसर्ग जो है ये उन है, उन यानी सा ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से ईख का पर्यायवाची शब्द क्या है? ईख आपने सभी ने पढ़ा है स्टार्टिंग में, पढ़ाई पढ़े थे जब, है ना, अनाराम में, तो ईख वही है, ईख का पर्यायवाची आपसे पूछा है। ईख का जो पर्यायवाची होता है ये होता है, आपको हम बता दें गन्ना, बेसिकली इसको ऐसे आप अपनी लैंग्वेज में बोल सकते हैं, ईख यानी गन्ना ये होता है, है ना। तो इसका एक नाम ये भी पर्यायवाची है गन्ना। इसके अलावा और पर्यायवाची बात करें हम तो गन्ना तो यहाँ पर दे नहीं रखा है हमको, तो यहाँ पर जो दे रखा है ये ऊख है, बेसिकली ऊख दे रखा है। ईख का पर्यायवाची ऊख होता है, गन्ना होता है, तो आप याद रखिएगा। इसके अलावा एक और वर्ड यूज किया जाता है इच्छू, इच्छू ये भी आपका इसी का पर्यायवाची है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संबंधवाचक सर्वनाम का सही उदाहरण है? संबंधवाचक सर्वनाम का सही उदाहरण जो है ये आपको दे रखा है, जो कहा गया वही करो, ये भ्रष्टाचार के प्रबल विरोधी है। अजय कुछ लाया था, मैं तो अपने आप ही जाता था, है ना। तो यहाँ से जो गया, जो कहा गया वही करो, ये जो है संबंधवाचक सर्वनाम का सही उदाहरण है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है हमारा, शब्द मिल का अर्थ कारखाना है, तो मिल का अर्थ बताइए, है ना। इस तरह से आपको क्लिक करना है। शब्द जो मिले इसका अर्थ कारखाना है, तो मिल का अर्थ क्या है, है ना, मिल, मिल का अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो मिल का जो अर्थ है ये होता है दूरी की माप। दूरी की जो माप होती है इसको मिल में एज ए कंपेयर किया जाता है, मापा जाता है, तो दूरी की माप मिल बोला जाता है। सी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर रहेगा। शब्द मिल का अर्थ कारखाना है, तो मिल का अर्थ दूरी की माप होता है, हमारा सी ऑप्शन करेक्ट आंसर रहेगा। गाइस जितने भी क्वेश्चंस थे सारे के सारे क्वेश्चंस आपको कवर करवा दिए हैं और इस वीडियो में करीबन हमने जो क्वेश्चंस लिए थे ये समथिंग पचास के समथिंग क्वेश्चन थे समथिंग, तो पूरे के पूरे क्वेश्चंस आपको कवर करवा दिए हैं इस वीडियो में और अच्छे खासे क्वेश्चंस कवर करवाए हैं। अगर आप चाहते हैं कि कंटिन्यू ये सीरीज रहे हमारी तो इस वीडियो को कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। काफ़ी अच्छे सपोर्ट और रिस्पॉन्स इस वीडियो पर अगर मिला तो हम आपको इस सीरीज को कंटिन्यू रख पाएंगे। क्लियर है? तो काफ़ी डिटेल के साथ में हम ऐसे ही कवर करेंगे आगे आने वाले वीडियोस में भी। हमारे कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है, TEST SERIES है, ई बुक्स है, इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है। और पटवा जेल प्रहरी फॉरेस्ट गार्ड की स्पेशल नए पैटर्न की TEST SERIES है, पूरा कंटेंट एज इट इज में डला है, जितना भी आपके एग्जाम में पूछे जा रहा है अभी लेटेस्ट पैटर्न का आधार पर, तो पूरा कंटेंट आपको मिल जाएगा। एक बार डेमो जरूर से चेकआउट करिएगा, काफी हेल्पफुल आपके लिए ये रहेगी। ये हमारी लोक सेवा आयोग MPPSC की स्पेशल TEST SERIES है, ये हमारी ई बुक्स है दो हज़ार तेईस की एमपी CURRENT AFFAIRS की, ये दो हज़ार बाईस की, ये दो हज़ार इक्कीस की, इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डली है। एप्लीकेशन कोड आपका आप डाउनलोड करके वहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। और ये हमारे कोर्स है, वीडियो कोर्स और TEST SERIES, एप्लीकेशन को डाउनलोड करेंगे, कंप्लीट डिटेल वहीं पर आपको मिल पाएगी। क्लियर है? इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में एक से बढ़कर एक वीडियोस आपको यहाँ पर मिलने वाली है। क्लियर है? तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।